फूट प्रोसेसिंग यूनिट लगाने के अपने बहुत सारे बेनेफिट है आप किसी भी चीज का फूट प्रोसेसिंग यूनिट अगर आप लगा रहे हैं तो आपको अपने स्टेट गर्मेंट से भी बेनेफिट मिलता तो है ही साथ ही साथ आपको PMGP स्किम में 35% तक के सब में बेनेफिट मिल जाता है प्रॉफिट में भी बेनेफिट मिलता है यानि कि वो टैक्सेबल नहीं होता है जैसे एक छोटा एजामपल में आपको बता दूँ अगर आप उत्तर प्रदेश में रह रहे हैं और अगर आपने प्लांट एंड मशिनरी में खर्चा कर दिया पा का मशिनरी है वहां पर भी आपको 50-100 पर्चेंट तक सबसीडिन गर्मेट करा रहा है राजस्थान गर्मेंट इसी तरिके का सबसीडिन परवाइड करा रही है अगर प्लांट एंड में इंवेस्ट्मेंट वन शीयर यह पांच चीयर इस तरीके से जादा हो तो या उतना ओ तो आज कि इस वीडियो में मैं जिस food processing unit की बात करूँगा उसका नाम है coconut water, नारियल पानी, नारियल पानी में बहुत ज़्यादा scope है, नारियल पानी अभी की डेट में भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाला pay पदार्थ हो गया है, इसमें कोई दो रह नहीं है कि उसके medicinal benefit हैं ही है, साथ ही साथ वो एक अच्छा पानी का source भी है, जहां पर हम अपने body को पानी fulfill करवा पाते हैं, नारियल पानी का अगर आप food processing unit लगाते हैं, तो क्या क्या इसका तरीका होगा, किस तरीके का location देखना होगा, सरकार के तरब से आपको कौन कौन से skim में benefit हो सकते हैं, प्रॉफिट मार्जिन क्या रहेगा, सारा कुछ आज की इस वीडियो में आप डिटेल में समझेंगे, सबसे पहली बात, अगर आप नारियल पानी का प्रोकेशन देखना चाहिए, वैसे तो आप कहीं भी लगा सकते हैं, कोई problem नहीं है, कहीं भी in the sense कि आप किसी भी शहर मे लगा सकते हैं, लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखना चाहिए, और वो है coconut का procurement कैसे हो सकता है, कितना दूरी पे होगा, कितना असानी से होगा, इस पर आपको ध्यान रखना चाहिए, जैसे अगर आप बंगाल में हैं, तो आपको नारियल पानी का जो नारियल है, वो असान नारियल आपको सही तरीके से procure हो जाए, दूसरी बात करें कि कितना इसमें space चाहिए होगा, तो इसके लिए कम से कम space आपको 2000 से लेके 3000 square feet तक का space, more than enough है starting में, ठीक है न, और ये भी depend करेगा कि कितना बड़ा plant आप लगा रहे हैं, जैसे automatic plant अगर आपने लगा लिया, तो ये space शायद बढ़ भी सकता है, नहीं, अगर आप semi-automatic पर काम करेंगे, या एकदम से सुरुआती में, manual पर ही अगर आप काम करेंगे, manual चार-पांच machine आपने लगा दिया, ये semi-automatic एक ही machine लगा दिया, तो 2500 square feet more than enough है, शुरू में आप इतना से काम कर पाएंगे, ठीक है, अब बात कर लेते हैं, हम machine की, उससे पहले मैं बात करता हूँ, नारियल पानी procurement की, ज़रूरी तो नहीं है कि सारे लोगों को नारियल वो आसानी से ही मिल जाए, तो कैसे आप ले सकते हैं, ये देखिए, इसके लिए आपको Google पे सर्च करना है, coconut water in wholesale, ऐसा करके जब आप सर्च कर है, apart from that, जरन नीचे हम लोग आके आते हैं, और इस coconut का नाम होता है, tender coconut, ठीक है न, ये देखिए, tender coconut, जिसमें से पानी निकलता है, उसको tender coconut बोलते हैं, अब यहां से जैसे ट्रक का ट्रक माल आ रहा है, ये कहां का है, तो ये एहमेदबाद गुजरात के हैं, ठीक है, इस त जैसे मैं आपको छोटा सा दिखा ही देता हूँ, ये देखिए, commodity online करके है, यहां पर मैंने सर्च किया हुआ है, tender coconut online pricing आजादपूर, ये कौन से डेट का दिखा रहा है, दो बार है, यानि कि 2 December का pricing आपको शो कर रहा है, देखिए क्या शो कर रहा है, मीनिमम प्राइस है, 90 ये प्राइस थोड़ा सा जम नहीं रहा है, ये कुछ जादा ही सस्ता हो जा रहा है, लेकिन इसके उपर जब आपाएंगे तो market price में यहां पर दिख रहा होगा कुछ और ही कहानी, और यही एक नारियल का कीमत बाहर जाके क्या हो जा रहा है, जैसे 10 रुपे पर पीस में, 20 रुपे पर पीस में, 20 रुपे पर केजी में यहां बिक रहा है, 20 रुपे पर पीस में बिक रहा है, 10 रुपे पर पीस में बिक रहा है, 100 रुपे पर केजी में बिक रहा है, अलग-अलग pricing है, ठीक है, और सेम चीज हमें बाहर में कैसे मिलता है, फुटकर में, रिटेल में ह कीमत, एक nagliril पानी का कीमत होता है 35 रुपया, अब एक डेट में मैंने क्या देखा है कि छोटे nagliril का कीमत लोगों ने 60 रुपया रख दिया, बड़ा का 65 रख दिया, या थोड़े छोटा का 65 रख दिया और थोड़े सा बड़ा का 70 रख दिया, इस तरीके से भी लोग game कर रहे हैं जो retailer है वो लोग ये game कर रहे हैं लेकिन आपको चुकी food processing unit में आना है तो आपको वैसा नारियल seller को पकड़ना है जो की कम दाम में अच्छा दे जहीर सी बात है तो आपको वो कहां से पकड़ना है वो यहीं से पकड़ना है और आपके पास जब भी वो आएंगे नारियल delivery करने के लिए वो truck के truck लेकर आएंगे तो आपको एक चीज ध्यान भी रखना है कि आपके पास इतना space होना चाहिए तो ही आप कर पाएंगे ठीके ना तो आपको इसलिए मैं बताया कि कम से कम 2-3,000 square feet तक का जगा आपको लेना पड़े है food processing क नहां पर आने के साथ में हर मशीन का अलग अलग दाम देख लेना है मैं किसी भी seller को मैं किसी भी seller के बारे मैं नहीं कह रहा हूं कि यह seller अच्छा या बुरा है मैं आपको वो बात बता रहा हूं जो आपको जानना चाहिए किसी की बड़ाई नहीं किसी की बुराई नहीं आ आप अपना बुद्धी विवेक का यूज कीजिए, 10, 5, 15 सारे मशीन सेलर से बात करिए, देखिए, उनसे विजिट कीजिए, उनके टॉमेंट कंडिशन को समझिए, उनके आफटर सेल सर्विसेस को समझिए, क्या वैरेंटी दे रहा है, और जब सैटिसफाइड हो जाएं आप, तो ही आप पर्चेज करें, ऐसे बिल्कुल भी पर्चेज आपको नहीं करना है, तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ प्राइजिंग शो कर रहा हूँ, जैसे यहाँ पर एक कोईमबर टूर के कोई मशीन सेलर है, उनके एक मशीन का कीमत है 1.5 करोड रुपिया, क्यों है भाई, तो यह है फुली ओटोमेटिक टेंडर कोकोनट वाटर प्लाट, अब आपको यह समझना है कि क्या आपको इतना रिकॉर्मेंट है, कि 1.5 करोड का प्लाट लगाना है, क्योंकि 1.5 करोड का अगर आप प्लाट लगाने जाएंगे, तो आपके पास उससे ज़्यादा का सेल करने का आप्शन होना चाहिए, अगर नहीं है, तो नीचे आईए, इसी तरीके से जब हम नीचे सर्च करते हो आएंगे, तो यहाँ पर आपको अलग-अलग टाइप का सेलर दिखे है, जैसे एक सेलर मुझे दिख रहा है, जिनका एक मशीन का कीमत है 1.5.000 और कैपसिटी है 100 kg पर आवर, क्या है, तो कमर्शिल कोकोनट जूस एक्स्ट्राक्टर हमें चाहिए भी वही, एक बार हमने जूस एक्स्ट्राक्ट कर लिया, आटोमेटिक कोकोनट पाउडर, पाउडर तो नहीं चाहिए, हमें एक्स्ट्राक्टर चाहिए, मिल्क प्रोसेसिंग लाइन, कुछ लोग इसमें ना कोकोनट मिल्क भी बनाते हैं, तो दो से तीन लाइक में वही मिल जागा, लेकिन अगर आप फुली आटोमेटिक लेंगे, तो हो सकता है तीन से चार लाख रुपिया लग जाए, ठीक है, तो अगर मैं वन टाइम इन्वेस्ट्मेंट की बात करूँ, तो जगह और मशीन, मशीन मैं मान के चलता हूँ कि कम से कम, पांच से साथ लाख या आठ लाख के असपास में मशीन आपको मिलेगा, ठीक है, और वही मैं अगर बात करूँ पैकेजिंग मशीन की, तो ये मशीन लगबग आपको तीन से चार लाख मिलेगा, यानि कि मशीन का कीमत मान के हम चल ले हैं कि 10 से 12 लाख रुपिया लगेगा बाद बाकि फैक्टरी का सेट अप में आपको कुछ extra investment लग सकता है यानि कि 15 से 16 लाख के आसपास में आपका machine हो जाएगा और बाद बाकि working capital इसके according अगर मैं business plan बनाओं तो लगबाग 20 से 25 लाख र लगता है project report हो गया उद्यम registration हो गया आपका education का certificate हो गया और आपका जो basic अधार pen address proof यह सारी चीज़ें हो गए इसके basis पर आप PMGP में loan apply करेंगे वहाँ पर आपका loan approval होगा फिर bank में जाता है फिर bank आपको disperse करके loan provide करा देता है यह overall function है PMGP में loan प्राप्त करने के लिए document बनवाने के लिए approval के लिए इन सारे चीज़ों के लिए आप screen पर दियो हो नंबर से आप संपर्क करें या myproject report.com website पर विजिट करें इसके अलावा एक और scheme है प्रधान मंतरी क्रिसी संचय योजना आप इस योजना के तहत भी 10 लाग तक का loan ले सकते हैं जहां पर 35% तक का subsidy आपको मिल जाएगा same document लगेगा किसी भी बैंक में जाकर कर सकते हैं कौन से बैंक में सरकारी बैंक किसी भी type का document के लिए screen पर दियो हो नंबर से आप संपर्क करें या description में दियो हो डील से आप संपर्क करें हमने तो brand बना लिया अब इसको sell कैसे करें मार्केटिंग हम कैस करें उस पर हम focus करते हैं coconut water को sell करने के लिए हमें वैसे जगह पर जाना होगा जहां पर coconut को direct पीना संभव नहीं है वहां पर coconut water हम packet में ही पी सकते हैं कौन कौन सा ऐसा जगह हो सकता है सबसे पहला नमर जो जगह हो सकता हो होता है हमारा five star hotel दूसरा हो गया हमारा इसमें super market ती चाहें तो 15 रुपिया 20 रुपिया में इस तरीके से एक छोटा छोटा coconut water का आप बॉटल बना कर आप बेच सकते हैं इस तरीके से आपको करना होगा marketing के लिए आपको एक अच्छा distributor network बनाना होगा और उसी distributor network के थुरू आप इसको sell कर पाएंगे तो सबसे पहले आपको करना है distributor बनाना है distributor के थुरू आप बल्क में समान बेच पाएंगे बात बाकी आगे का काम distributor खोदी कर देता है तो आपको focus किस पर करना है आपको focus करना है एक अच्छी packaging पर इसके बाद आपको focus करना है एक अच्छा distributor पर दो चार distributor भी आपने बना लिया तो initial level पर वो आपका माल खपा देगा और ऐसा नहीं है कि सारे लोग नारियल पानी को नारियल में पीना पसंद करते हैं दस रुपे पंदर रुपे में अगर बीकने लग जाए चोटे चोटे शाइज का जैसे juice बीक रहा है ना mango juice दस रुपे बेच बेच रहा है वो लो तो आप नारियल पानी क्यो अपना बेचे जा रहा है तो कुछ इस तरीके से आपको प्लान करके मार्केट में आना होगा अब बात करते हैं इस काम को करने के लिए कौन कौन से डॉकुमेंट का रिक्वार्मेंट होगा तो सबसे पहले इसमें रिक्वार्मेंट होगा business restriction वो आप के लिए screen पर दिये हो नंबर से आप संपर्क कर सकते हैं आपको सारा डॉक्मेंट टाइमली बना कर दे दिया जाए अपको यह वीडियो प्रसंद आया होगा पूरे वीडियो देखिने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवा थैंक्यू सो मच टिक केर बाबाए